असलाम लेकुम वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मैट नोट्स में आपको लास 9, 10, 1st यर और 2nd यर की तमाम exercise के solution बताए जाएंगे इसके लावा SLO-based question और उनके भी solution बताए जाएंगे मज़ीद मालमात के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन को दबाएं और उनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में करें आज की ये वीडियो 1st यर की students के लिए है जहां भी हम exercise का 1st question solve करेंगे 1st exercise का 1st question Which of the following sets have Cloyure property with respect to addition and multiplication Cloyure property हमने कहा था कि अगर आपके पास 2 या 2 से जादा real number हो एक real number आता है उनको multiply करने से भी एक real number ही आता है कि हमें जो इस given set दिया जाएगा अगर हम उसे add करें या multiply करें तो अगर तो वो set पे belong करता है तो फिर तो वो Cloyure property होल्ड करेगा otherwise नहीं करेगा स्पोज मेरे पास पहला set है zero ठीक है अगर मैं zero में zero add करती हूँ तो भी मेरे पास answer zero आएगा और zero में zero multiply करती हूँ तो भी मेरे पास answer zero ही आएगा तो इस लहाँ से मेरे पास जो set given set है given set hold the property of Cloyure hold the Cloyure property यह आप लिख सकते हैं ठीक है इसी तरह एक और set में लेती हूँ one ठीक है अब one में one add करूँ तो मेरे पास two आता है लेकिन one में one multiply करें तो answer one ही आता है इसका मतलब कि यह with respect to multiplication तो Cloyure property hold करती है लेकिन with respect to addition यह Cloyure property hold नहीं करती है ठीक है इसी तरह मेरे पास दो numbers का set है zero minus one है ठीक है अगर मैं zero में zero add करूँ तो मेरे पास answer zero आता है zero में minus one add करूँ तो minus one आता है ठीक है minus one में zero add करें तो answer minus one आएगा लेकिन minus one में minus one add करें तो answer minus two आएगा अब देखा जाए इसे minus two तो नहीं है इसका मतलब यह with respect to addition Cloyure property hold नहीं करती है अब with respect to multiplication देख लेते हैं कि zero multiply by zero तो मेरे पास zero आएगा zero multiply by minus one मेरे पास answer zero ही आएगा ठीक है minus one multiply by zero भी answer zero ही आएगा और minus one को अगर minus one से multiply करें तो answer plus one आएगा और plus one तो इसमें given नहीं है इसका मतलब ना तो यह with respect to addition Cloyure property hold करती है और ना ही with respect to multiplication Cloyure property hold करती है ठीक है अब यह property hold करती है या नहीं करती है यह आप मुझे बताएंगी ठीक है उमीद आपको समझ आ गई होगी आज के लिए इतना ही अला हाफेज